इस तरफ से यह दस्वा एन्यूवल मेगा ब्लाटोनेशन क्याम्प और इस साल अब इस साल तकरिबन एक हजार के ऊपर हमारे ब्लाटोनेशन हो जाएंगे पिछले साल तकरिबन 875 पचेतर हुए थे और अभी में नौजवानें उसे सभी से अपील करता हूं कि आप ज्यादा ज्यादा ब्लाटोनेशन में इससा लेजिए और अपने खून का अतिया पेश क अभी इस कैम्प में अभी तकरिबन 6 ब्लट बैंक को हमने इन्वाइट किया है जिसमें घाटी है दत्ताजी भाले लोकमानिय सत्तेसाई थिलिस्मिया एक में खुसी दोर पे कहना चाहूंगा सत्तेसाई ब्लट बैंक जो है सिर्फ थिलिस्मिया पेशेंट्स बच्चे के ल कि आप ज्यादा ज्यादा आए और इस ब्लट डोनेशन काम्प में अपना खून कातिया पेश करें घाटी में सबसे बड़ा हिस्साम घाटी में देते हैं और कुछ जैसे घाटी में बहुत सारी चीज़ एस डीपी और डीप वगरा प्लेट अवेलेबल नहीं रहती इस में प्रावेट ब्लट ब्लट बैंक में तो आप हमारे ऑफिस में से रापता खयाम कर सकते हैं इंशालला आपको पूरी-पूरी मदद की जाए एड्रेस यूनुस कॉलरी कटकटगेट और अंगबाद पूल नमबर नहीं है और यह क्यारा साल से काम कर रहे हैं सभी को मालूम है अल्हम्द लुल्ला इसी कोई बतानी तो असलाओलीकुम मैं रियास खाजी मेंबर अल्फरान मेडिकल फांडेशन यह हमारा अल्फरान का दस्वा ब्लड डोनेशन कैम्प है हर साल की तरह इस साल भी आमने रखा है लेकिन यह साल मुमने हमारे जो पॉइंट है वो बड़ाया है हमारा सेकंड ना पॉइंट है अभी एक हजार से जाद ब्लट लोग यहां के डोनेट करेंगे इसाला अभी तक हमारे अराउंड धाइसो ब्लट हो चुके है यानिके बैग हो चुके है और इंशाला रात में 11 बाई तक कैम चालो है तो अल्ला तो असी उमीद है कि एक हजार चे उपर हो जाएक इसाला ब्लट कैम को कामेब बनाने के लिए हम लोग पूरा एक महने से मेहनत करते हैं आप हमारे अल्फरान की टीम में जिशान पड़े साब है हमारे खुर्रम भई है तारिक भई है माजिद भई है रजी भई है अनुवर एमद अब्द समी है और नासिर बास में है अल्फरान मेडिकल फांडेशन ये गुजिशता कहीं सालों से बलट डोनेशन की खित्मात अंजाम दे रहा है बलट डोनेशन के अलावा एक ऐसे नौजवानों का गुरूप है जो मुस्तखिल यहां के प्रावेट हॉस्पिटल्स में भी और सरकाई दवा खाने में भी मरी मौजवान यूथ है इसके अंदर जातातर मैक्सिमम जो यूथ है ये बहुत अजीम इनसानी खित्मत जो अंजाम दे रहे हैं चाहे वो बलट डोनेशन के दरिये हो या दीगर जो खित्मात है लौकड़ान वगरा में भी इनोंने काफी खित्मात अंजाम दी है और खाबिल बज़े तक यहां मरकद यूनुस कॉलनी के कैम में भी और सिलक मिल का जो मदीना फंक्शनाल है उसके कैम में भी जो जो लोगों ने अभी तक डोनेट नहीं किया है आकर डोनेट करें और इनसानी खित्मत के इस अजीम कास में जो तो अपना हिस्सा लगाए जदा करें असलावलेकूम आज अलफरान का 11 साल मुकम्मिल हुआ बलड डोनेशन कैम का 11 साल यह ऐसा है 11 साल का सफर कि इन्हों ने एक नई चीज और नहीं और अरंगबाद शेहर में एक नई चीज़ यह बताए थे कि बलड आज से 11 साल पहले लोग देते तो 150 इससे जज़ादा नही की मेनत है और बलड डोनेशन कैम के अलावा जो साल बर घाटी और तमाम होस्पिटल में जो खित्मत करते तो इसका इनको जितना इनका शुकर अदा करे औरंगबाद के शेहर के लोगों ने कम है अल्ला इनसे और काम ले और मैं अवाम से गुजारिश करता हूँ कि जब पिछले 11 सालों से इसी तरह से खितनमत अंजाम दे रहे हैं पिछले साल इन्होंने औरंगबाद में रिकार्ड साथ बलड डोनेशन कैम को कामिया भी दी और उसमें हजार नंबर पिछले साल उन्होंने जमा किये थे आज और इस साल उससे ज्यादा करने की उम्मेद है मैं जो भी हजरात इस क्लीब को देखते है या जब भी अलफरान वाले अगली टाइम पर बलड कर्म रखेंगे आप सबसे उम्मीद है कि इन्शालला आप आपका अत्या यहां पर आके देगे खून का टेखेंगे गारोले जोजिए पर इस यहां है में यहां उसके उसमें कि दो कि आप साथ अजिए जो इस ऑनिदेगे आपा गाते हैं आपका यहां पर दोड़ान बनर आपका इस प्रस्टेश कुद्पर आपका इस क्लीजैने कि अपको आपका है एजिए निक्सितर जोच्त स्टाली से इवाले, स्टालakah मार दाशा हो सालिय Channel कर दो ना दंद में प्लाच अराइप。 यारंग बात्ट बात्ट खजयोंग चित जाँ भी आई बात्ट प्रेस्टे लेकर शेहर तक, हर खबर आप तक, स्क्राइब कीजिए और अंगबाद तक, लाइक, सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल आइकन